आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में बोल रहा है if the time between the two successive compression of a wave is 5 second and the time taken to complete four successive compression is. तो देखो अगर कंप्रेशन और रेयरफैक्शन को हम लोग क्रेस्ट और ट्रोफ के फॉर्म में दिखाएं तो बात बराबर होगी। तो इसी तरह से अगर हम डिस्प्लेसमेंट और टाइम के ग्राफ में क्रेस्ट और ट्रोफ को शो करें तो क्रेस्ट को हम लोग कंप्रेशन अज्यूम कर सकते हैं और जो ट्रोफ होता है उसको हम लोग रेयरफैक्शन अज्यूम कर सकते हैं। तो दो कंप्रेशन यानी कि दो क्रेस्ट के बीच की जो दूरी होती है उसको वेवलेंथ की वेवलेंथ बोलते हैं। एक ऑसिलेशन इसने कंप्लीट किया एक वेवलेंथ में। तो अभी देखो एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने में इसको जितना समय लगेगा यानी कि 5 सेकेंड लग रहा है, तो टाइम पीरियड कितना हो जाएगा 5 सेकेंड, राइट। तो अब देखो 4 सक्सेसिव कंप्रेशन को अगर यहाँ से देखें हम लोग तो सेकेंड ये वाला हो गया, थर्ड, थर्ड ये वाला हो गया, फोर ये वाला हो गया। तो इसमें उसको कितना समय लगेगा, उसमें समय कितना लगेगा, इसने 3 ऑसिलेशन इतने बार में किए। देखो पहला ऑसिलेशन यहाँ से यहाँ तक किया, फिर सेकंड किया, फिर थर्ड ऑसिलेशन किया, तो टाइम कितना लगेगा, इसका 3 टाइम्स लगेगा, 5 second multiplied by 3 equal to 15 second. तो 15 सेकेंड वाला हमारा आंसर सही हो जाएगा। Option 4 will be correct answer. Thanks for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।